नमस्कार दोस्तों, आपको एक और नया चमत्कार दिखाएंगे। आपको ठेकेदार का क्या चमत्कार करता है आपके कंस्ट्रक्शन में और आपके घर के साथ कैसा ये वर्क कर सकता है और क्या आपके साथ गलतियां कर सकता है, वो आज इस पूरे वीडियो में आप देखेंगे। तो सबसे पहले वीडियो की बात करते हैं तो ये एक प्रोजेक्ट था जो मैंने रात चलते चलते ही इसे रिकॉर्ड किया था। और यहाँ तक कि सबसे बड़ी बात इसमें ये आई कि यहाँ पे जब मैंने बात किया ठेकेदार से तो ये यहाँ पे Engineer लोग भी साइट विजिट करते थे। अब Engineer लोग साइट विजिट करने के बाद अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो आपको सचेत हो जाना चाहिए ऐसे घूसखोर Engineer से जो आपके घर के साथ भद्दा मजाक कर सके और आपके पैसे और आपकी भावना के साथ खेल सके। तो ठेकेदार और Engineer जब एक घर का सत्यानाश करने पर उतर जाता है तो देखिए किस तरह से ये आपके घर के साथ गलती कर देता है। तो सबसे पहले चीज़ होती है कि इसमें कॉलम का जो कंस्ट्रक्शन था वो कंस्ट्रक्शन में शटरिंग सबसे पहले अच्छे नहीं लगी, क्योंकि वर्टिकल मेंबर है तो यहाँ पे शटरिंग की चीज़ें बनाई जाती है। इसके साथ ही इसमें जो रिंग का वर्क हुआ था, जो कॉलम में हम लोग टाई बोलते हैं, टाई का वर्क अच्छे हुआ है। कुंडी इन्होंने 135 डिग्री पे ली है, लेकिन इसमें दो रिंग मिसिंग है, क्योंकि इसका स्पेसिंग हमें दो सेक्शन दो जोन में रखना पड़ता है, ए जोन और बी जोन। तो इसका स्पेसिंग आप देख सकते हैं, इसने जोन का कोई भी डिसीजन नहीं लिया। साथ ही जो भी शटरिंग का वर्क हुआ है बीम के केस में, तो इसके स्टीरअप का काम एक यूनिफॉर्मली लेके चल गया, क्योंकि यहाँ पे लोड हैवी था तो इसमें भी उन्हें जोन के हिसाब से वर्क करना चाहिए था। अगर एंड एक्सटीरियर हमने हमेशा बताया है कि कॉलम IS code जो प्रोवाइड करती है बीम के केस में, तो हमें रखना पड़ता है हंड्रेड एम एम या फिर उसके एवरेज जो हमारे कोड प्रोवाइड की है उसके लमसम हमें वर्क करना है। जो मैक्सिमाइज आएगा उसके हिसाब से स्टीरअप का डिज़ाइन होता है और उसकी स्पेसिंग उस पर निर्भर करती है। दूसरी चीज़ है, जब इसका बीम का कास्टिंग हो रहा है तब उसमें आपको ध्यान देना होता है कि इसका हमें लेंथ वाइज इसका जो डिटेलिंग हमें मैप में दिया जाता है, जो डिजाइनिंग हमें डिटेलिंग दी जाती है, उसके हिसाब से प्रॉपर वर्क हुई है या नहीं। इसमें सबसे ज़्यादा चोरी की गई है कि सरिया इसका स्पैन लेंथ बड़ा था। चूँकि आपका अगर घर बन रहा है, कभी भी आपके घर में क्रैक्स आ जाते हैं या कभी ऐसा कुछ होता है जहां दरारें बन जाती है, कभी आपको सीपेज का प्रॉब्लम होता है, तो इन्हीं छोटी-छोटी कारणों के कारण और ठेकेदार, मिस्त्री और Engineer के चोरी होने के कारण आपका घर क्रैक्स कर सकता है और आपको सीपेज का प्रॉब्लम हो सकता है, साथ में आपका बीम फेल्योर हो सकता है। तो आगे से आप हमेशा ध्यान रखिए कि आपके घर का जो भी कंस्ट्रक्शन हो, एक आप अच्छे Engineer और एक अच्छे ठेकेदार को ही चूज करिए। इस तरह से गलत तरीके वाले लोगों के पास बिल्कुल भी ना जाएं और ध्यान रखिए अपने घर का कंस्ट्रक्शन अच्छे से करवाइएगा।